Welcome to next exam. आज है बाईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस और बाईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस कब मनाया गया है? तो अभी इक्कीस अप्रैल को राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस मनाया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस क्यों मनाया जाता है? तो हमारे जो लोक सेवक होते हैं यानी कि I A S, I P S, I R S, इनको हम लोक सेवक कहते हैं। तो हमारे जो लोक सेवक होते हैं इनको पहली बार भारत के पहले गृह मंत्री सरदार पटेल ने इक्कीस अप्रैल को ही संबोधित किया था। और कब किया था? नाइनटीन फोर्टी सेवन में। और कहां किया था? दिल्ली के मेटकाफ हाउस में। और उन्होंने लोक सेवकों के लिए एक वर्ड का यूज किया था, वो वर्ड कई बार एग्जाम में पूछा गया है, स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया। क्या कहा था? Steel frame of India. तो इतना आप राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस के बारे में याद रखिए। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में माउंट अन्नपूर्णा को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो माउंट अन्नपूर्णा को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है प्रियंका मोहिते। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है, ये है प्रियंका मोहिते। और ये माउंट अन्नपूर्णा को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। ये महाराष्ट्र के सतारा की हैं और ये जो माउंट अन्नपूर्णा है ये विश्व की दसवीं सबसे ऊंची चोटी है और कहां पे है? नेपाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का अड़सठवां ग्रैंड मास्टर कौन बना है? तो अभी अर्जुन कल्याण भारत के अड़सठवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है अर्जुन कल्याण, ये मात्र अठारह साल के हैं और चेन्नई के हैं और ये भारत के अड़सठवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्लास्टिक कचरे को महासागर में प्रवेश से रोकने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो जो प्लास्टिक कचरा होता है उसको महासागर में प्रवेश से रोकने के लिए अपने देश भारत ने जर्मनी के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब समझौता जर्मनी के साथ किया तो ये है मैप में जर्मनी।
जर्मनी की कैपिटल क्या है? बर्लिन। जर्मनी की करेंसी क्या है? यूरो। और जर्मनी के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Frank Walter Steinmeier. अच्छा, जर्मनी में भारत की राजदूत कौन है? मुक्ता दत्ता तोमर। कौन है? मुक्ता दत्ता तोमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शंख घोष का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो शंख घोष ये एक बंगाली कवि थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, ये थे शंख घोष। अब ये एक बंगाली कवि थे, इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, ज्ञानपीठ पुरस्कार भी इनको मिला था, रविंद्रनाथ टैगोर पुरस्कार भी इनको मिला था और पद्म भूषण से भी इनको सम्मानित किया गया था। तो इनका नाम याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने दो हज़ार पचास तक अस्सी प्रतिशत ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने का लक्ष्य रखा है? तो अभी इजरायल ने दो हज़ार पचास तक अस्सी प्रतिशत ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करने का लक्ष्य रखा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब इजरायल ने रखा तो ये है मैप में इजरायल। इजरायल की कैपिटल क्या है? यरूशलेम। इजरायल की करेंसी क्या है? इजरायली न्यू साइकिल। और इजरायल के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू। अच्छा, इजरायल की संसद का नाम क्या है? इजरायल की संसद का नाम है नेसेट। और इजरायल की तेल अवीव में एक स्टेट का नाम बदल के गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह की घोषणा की है? तो अभी झारखंड ने बाईस से उनतीस अप्रैल तक स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह ये कोरोना वायरस की चेन को तोड़ने के लिए है, इसमें अलग से गाइडलाइन जारी की गई है। तो झारखंड ने इसकी घोषणा की है। अब झारखंड ने की तो ये है मैप में झारखंड। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंत सोरेन। और झारखंड की गवर्नर कौन है? द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार इक्कीस में कौन शीर्ष पर रहा है? तो अभी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी किया गया, इसमें नॉर्वे टॉप पर रहा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नॉर्वे फर्स्ट पे है, फिनलैंड सेकंड पे है, डेनमार्क थर्ड पे है। अच्छा, इसमें अपना देश भारत कौन से नंबर पे है? तो अपना देश भारत एक सौ बयालीसवें नंबर पे है। एक सौ अस्सी देशों में एक सौ बयालीसवें नंबर पे है India world press freedom index के मामले में, यानी कि इंडिया में प्रेस की फ्रीडम बहुत कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिगुएल डियाज कैनेल ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? तो मिगुएल डियाज कैनेल इन्होंने अभी क्यूबा के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
क्यूबा, ये है मैप में क्यूबा। क्यूबा की कैपिटल क्या है? हवाना। क्यूबा की करेंसी क्या है? क्यूबा पैसो। और क्यूबा के अब नए राष्ट्रपति तो यही बन गए हैं, Miguel Diaz Canel. Next question है, हाल ही में the Christmas pig नामक किताब किसने लिखी है? तो ये एक चिल्ड्रंस बुक है the Christmas pig, और इसको लिखा है जे के राउलिंग ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है राइटर जे के राउलिंग, इन्होंने ये नई बुक लिखी है the Christmas pig. Next question है, हाल ही में खनन फर्म वेदांत ने एम एस एम ई क्षेत्र के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? तो खनन की लगभग सबसे बड़ी फर्म है वेदांत। इन्होंने micro small and medium enterprises के लिए एक साथी नाम का कार्यक्रम शुरू किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये खनन के लिए ई कॉमर्स का काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आर बी आई के पूर्व गवर्नर का कोविड के कारण निधन हुआ है, उनका नाम क्या है? तो आर बी आई के पूर्व गवर्नर थे एम नरसिम्हन, इनका अभी निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थे एम नरसिम्हन, ये आर बी आई के गवर्नर रहे थे और इनको father of Indian banking reforms कहा जाता है, क्योंकि जब ये गवर्नर रहे उस टाइम बहुत सारे बैंकिंग रिफॉर्म हुए थे। आर बी आई की स्थापना कब हुई? एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को। आर बी आई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और आर बी आई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। कौन से नंबर के हैं? पच्चीसवें नंबर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के तहत स्वास्थ्य कर्मियों के लिए बीमा योजना को कितने साल बढ़ा दिया गया है? तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज, इसके तहत स्वास्थ्य कर्मियों के लिए जो बीमा योजना है इसको एक साल के लिए बढ़ा दिया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में जो स्वास्थ्य कर्मी अभी कोरोना वायरस के इलाज में लगे हुए हैं, उनकी अगर डेथ होती है तो उनके लिए है ये प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज, इसको अब एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दो हज़ार इक्कीस Monte Carlo Masters tennis tournament का पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है स्टेफानोस सित्सिपास ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है स्टेफानोस सित्सिपास और इन्होंने ही दो हज़ार इक्कीस Monte Carlo Masters tennis tournament जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इफ्को किस राज्य में नया ऑक्सीजन संयंत्र लगाने जा रहा है? तो इफ्को अभी गुजरात के कलोल में एक नया ऑक्सीजन प्लांट लगाने जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और ये जो नया ऑक्सीजन प्लांट लगेगा इसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी होगी दो सौ क्यूबिक मीटर पर आवर। अब गुजरात में लगेगा तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, गुजरात के चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपाणी और गुजरात के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। अच्छा, गुजरात में अभी किसान सूर्योदय योजना शुरू हुई, गिरनार रोपवे का उद्घाटन हुआ, सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान गुजरात में शुरू हुआ, दुनिया का सबसे बड़ा जिंक स्मेल्टर प्रोजेक्ट गुजरात में बना है और मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना ये भी गुजरात में शुरू हुई। अच्छा, गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। गुजरात में सरदार सरोवर डैम है और गुजरात का जो सुरेंद्र नगर डिस्ट्रिक्ट है वहां पे एक रेशम प्रसंस्करण केंद्र खुला है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कौन सा देश अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक लूना पच्चीस मिशन लॉन्च करेगा। तो अभी रूस दो हज़ार इक्कीस तक लूना पच्चीस मिशन लॉन्च करेगा, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कोविड मामलों पर अंकुश लगाने के लिए किस राज्य ने जन अनुशासन पखवाड़ा शुरू किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर next exam सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पे Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पे Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना। आज के वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा current affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में current affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.